नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सबसे बड़ा कार्यक्रम। एक फिल्म का बहुत बढ़िया डायलॉग है और ये डायलॉग ये है कि कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, मौसम बदलने वाला है। तो आज मैं आपको, आप सब दर्शकों को से ये कहना चाहता हूं कि कृपया अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए। मौसम के तापमान में भले ही थोड़ी कमी आई है, लेकिन सियासी पारा पूरी तरह से हाई है, क्योंकि bjp कह रही है कि तीसरे टर्म मोदी पर भरोसे की गारंटी है, तो दूसरी तरफ विपक्ष कह रहा है कि अब हम सब एक हैं और हम भी किसी से कम नहीं हैं। तो आज इन तमाम मुद्दों पर मेरे युवा मित्रों के बीच, जनता जनार्दन के बीच होगी देश की सबसे बड़ी राजनीतिक चर्चा। आज के इस कार्यक्रम में सियासत 360 डिग्री।
narendra modi उसे शहीद नहीं कहते हैं, narendra modi उसे अग्निवीर कहते हैं। उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी, उस घर को कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगी, शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा।
युद्ध के दौरान अथवा सीमाओं की सुरक्षा के दौरान यदि हमारा कोई अग्निवीर का जवान शहीद होता है तो उसके एक करोड़ रुपए की धनराशि सहायता के रूप में उसके परिवार को मुहैया कराई जाती है। इस प्रकार की गलत बयानी से सदन को गुमराह करने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए।
हम अग्निवीर व्यवस्था को कभी स्वीकार नहीं कर सकते हैं। आज नहीं कल, कल नहीं बाद में, जब कभी भी सत्ता में इंडिया गठबंधन आएगा, अग्निवीर व्यवस्था हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी।
क्या अग्निवीर को लेकर विपक्ष कोरी सियासत कर रहा है? क्योंकि संसद में मुद्दा उठाने के बाद राहुल गांधी ने कल एक वीडियो ट्वीट किया और दावा किया कि सर्वोच्च बलिदान देने वाले अग्निवीर अजय सिंह के परिवार को कुछ नहीं मिला।
राजनाथ सिंह जी ने शिवजी के फोटो के सामने पूरे हिंदुस्तान को, देश की सेना को और अग्निवीरों को कॉम्पनसेशन के बारे में झूठ बोला।
लेकिन इसके ठीक बाद सेना ने बयान जारी करके कहा, अग्निवीर अजय के परिवार को अठानबे लाख उनतालीस हजार रुपए का पहले ही भुगतान हो चुका है। अन्य प्रावधानों के तहत करीब सड़सठ लाख रुपए की रकम और दी जाएगी।
ले ऐसे मैं भी अड़तालीस या राहुल को मालूम है अड़तालीस।
चला गया। फिर पचास लाख का मुझे मालूम नहीं था, मैनू जितना पता नहीं सीगा भी दूसरी बैंक आई सी आई में मैं कल चेक कराया पासबुक तो उसमें पचास लाख और आया।
सवाल सिर्फ अग्निवीर का नहीं है, किसानों की एमएसपी के मुद्दे पर सदन में क्या हुआ ये भी देख लीजिए।
किसान ने यह कहा कि हर प्रोडक्ट के लिए सही प्राइस मिलती है, हमें भी एमएसपी दे दीजिए। और आप लोगों ने कहा किसान का कर्जा माफ नहीं होगा और एमएसपी नहीं मिलेगी।
उत्पादन की लागत पर कम से कम 50 परसेंट जोड़कर एमएसपी दी जा रही है और नहीं दी जा रही तो ये सत्यापित करें माननीय अध्यक्ष महोदय, ये गलत बयानी कर रहे हैं। आज भी एमएसपी पर खरीद जारी है।
तो सवाल है कि क्या सिर्फ और सिर्फ सियासत के लिए भ्रम फैलाया जा रहा है? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। जितना भ्रम उतनी सियासत।
लेकिन चर्चा में आगे बढ़ने से पहले देश के नंबर वन कार्यक्रम में बात करेंगे आज की चर्चा के मुद्दे की। जनता जनार्दन है मेरे साथ, उनके लिए जोरदार तालियाँ। आपका अभिनंदन है। मेरे साथ रोहन गुप्ता है भारतीय जनता पार्टी से, जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन करिए, नेता प्रवक्ता है। मेरे साथ सत्यप्रकाश मिश्रा है जनता दल यूनाइटेड के नेता प्रवक्ता, उनका अभिनंदन है। अमीक जमाई साहब है मेरे साथ समाजवादी पार्टी के नेता प्रवक्ता, जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन है। मेरे साथ कंचना यादव जी हैं राष्ट्रीय जनता दल से, उनका अभिनंदन है। राजेश गुप्ता है आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, उनका भी स्वागत है। तो तमाम लोगों का अभिनंदन है। एक बार फिर जोरदार तालियाँ दर्शकों के लिए और इस मंच पे आसीन हमारे मेहमानों के लिए। लेकिन इस चर्चा की शुरुआत करते हैं अमीक जमाई, सबसे पहले शुरुआत आप ही से कर लेते हैं। ये सियासत 360 डिग्री वाली है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आपको शुरुआत से ही कुछ भा नहीं रहा है। यानी कभी राहुल जी कहते हैं कि ये सरकार नहीं चलेगी, कभी खड़गे जी कहते हैं कि ये सरकार जल्दी गिर जाएगी। जब कहते हैं बोनी खराब हो तो अंजाम क्या होगा?
देखिए, देश की जनता जानती है कि narendra modi का ये जो तीसरा रिजीम है, ये आंध्रा और पटना कंट्रोल्ड रिमोट सरकार है। हमारा सवाल क्या है समाजवादियों का, जिस दिन पार्लियामेंट का सेशन होगा, हम ईमानदारी से कह रहे हैं कि हम संसद को चलाना चाहते हैं, लेकिन अखिलेश यादव जी और देश के हमारे सब विपक्ष के लोग, india alliance के लोग, हम ये चाहते हैं कि narendra modi जी ने, इवन हमारे नीतीश बाबू ने, आंध्रा ने जो कास्ट सेंसस की बात करी है, देश को हम उस तरफ ले जाना चाहते हैं। इस देश में सबसे चरम पर जो बेरोजगारी है कि युवा जो ताकत है भारत की, जिस 60% युवा ने इस देश को बनाया, वोट किया, narendra modi जी को तीसरा रिजीम दिया, उसके पास युवाओं के लिए रोजगार की ना कोई पॉलिसी है, ना शिक्षा के लिए कोई कार्यक्रम है। नीट आपके सामने।
एक जी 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 जी, अब आपने अपनी, आप, आपने अपनी अपनी बात रखा ना, नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
बीस सेकंड, बीस सेकंड, बीस सेकंड,
आपने अभी बोला कि नीतीश बाबू ने कास्ट सेंसस कराया, पूरे देश में होनी चाहिए। विपक्ष की जहां जहां सरकारें हैं, विपक्ष की जहां जहां सरकारें हैं, कर्नाटका में कास्ट सेंसस की रिपोर्ट तैयार है, पेश की नहीं की जाती? बड़ा सवाल है ये। हिमाचल में क्यों नहीं किया जाता ये? कांग्रेस की सरकार है, किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। तेलंगाना में आप लोगों की सरकार है, वहां किसी को इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। अरे पंजाब में विपक्ष की सरकार है अगर, तो वहां किसी से इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। मुझे समझ में नहीं आ रहा एक प्रश्न कि आप बोलते कुछ है और करते कुछ है।
हाँ मैं आपको समझा रहा हूं।
जी जी जी।
जब देश की सतह पर जातिगत जनगणना होगी, जाति पर आधारित, इस देश की जनता को गिना जाएगा। आप कहते हो ब्राह्मण पाँच परसेंट है, हम कहते हैं उनकी आबादी ज़्यादा है, उनके यहाँ गुर्बत ज़्यादा है। क्षत्रियों में बिहार में जो कास्ट सर्वे नीतीश जी और आदरणीय तेजस्वी जी के ज़माने में जो हुआ, जो रिपोर्ट आई उनके सामने, उसमें यह बताया गया कि जो क्षत्रियों की वहाँ की ताकत है वो एक मुस्लिम मेहतर से बदतर शिक्षा और नौकरी में उनकी हालत है। हमारा ये कहना है ईमानदारी के साथ इस देश में जातिगत जनगणना जनगणना करवा के जिसकी जितनी आबादी है उसकी वेल्थ का आंकड़ा हो, उसके पास मकान है नहीं है, शिक्षा है, नौकरी नहीं है, अगर वो कहीं पे भी कमी है।
तो ये कराया क्यों नहीं? कर्नाटक के अंदर रिपोर्ट तैयार है तो आपकी कांग्रेस की सरकार है, पेश क्यों नहीं करी?
नहीं, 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 मैं केंद्र के स्तर की बात बोल रहा हूं मैं, ये narendra modi को करना पड़ेगा, narendra modi को करना पड़ेगा।
अब आप अब आपने और आपने रिमोट कंट्रोल वाली सरकार को बोला, क्योंकि इस देश ने रिमोट कंट्रोल, रिमोट कंट्रोल का आरोप झेलने वाले प्रधानमंत्री को देखा है, जिसमें एनएसई सुपर पावर होती थी और 2004 से 2014 के बीच में एनएसई को बनाया गया था। लेकिन ये रिमोट कंट्रोल वाली सरकार है। जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता साहब जवाब दीजिए, ये बिहार से रिमोट चलेगा, इसका पटना से रिमोट चलेगा,
बिल्कुल बिल्कुल ये रिमोट कंट्रोल वाली सरकार नहीं है, ये बहुत प्रजातांत्रिक आपस में सहमति की सरकार है जो देश के लोकतंत्र के प्रति जिम्मेदार है और देश के लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को संसद में लागू करेगी उसके लिए जिम्मेदार है और देश को आगे बढ़ाएगी उसके लिए जिम्मेदार है।
तो आरोप क्यों लग रहे हैं?
विपक्ष देश को गुमराह कर रहा है, जिस तरह चुनाव में गुमराह कर रहा था अभी भी गुमराह कर रहा है। अभी भी मेरा विपक्ष से आग्रह है कि सच्चाई बोलना सीख लीजिए, सच स्वीकार करिए कि आपके पास दो सौ चौंतीस सीट है और बहुमत की सरकार है जो पूरी तरह से लोकतांत्रिक है। हमने कभी कोई मांग नहीं रखी narendra modi जी की सरकार से। एनडीए में हम घटक दल आज के नहीं है, ये नीतीश कुमार, जॉर्ज फर्नांडिस, अटल बिहारी वाजपेयी जी मिलकर एनडीए खड़ा किया था छब्बीस साल।
नहीं चाहते हो बोलो, नहीं चाहते
बीच में नहीं,
ये ये
हो,
बीच में नहीं, देखिए
ये जो तरीका है ना, आप बोल रहे थे मैं आपको सुन रहा था।
नहीं चाहते हो बोलो, क्लियर बोलो, नहीं चाहते हो
आपके बीच में वो नहीं बोले। देखिए अब अब
नहीं नहीं, आप,
बोलो।
आप एनडीए को भी एक मिनट तो देंगे ना, आपको पौने तीन मिनट सुना गया।
आप ये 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 जो विपक्ष का स्वभाव है ना कि दूसरे को बोलने भी नहीं देंगे, टीवी डिबेट में यह हाल है। जातिगत जनगणना पर अगर ये आएंगे ना, कर्नाटक में कराया हुआ है, डेटा नहीं देना चाहते। प्रणब मुखर्जी जब थे उन्होंने कराया पूरे देश में, राहुल गांधी डेटा पचा गए, खा गए, पता नहीं क्या हुआ उस डेटा का। जातिगत जनगणना हुई थी वो, कांग्रेस आज तक उस पर जवाब नहीं देती। तेलंगाना में करा लीजिए, हिमाचल में करा लीजिए, कहीं नहीं, चुप है।
आपकी जहां जहां समर्थन वाली सरकार है वहां भी करा लीजिए, जैसे पंजाब बोल रहे हैं। जातिगत जनगणना या जाति के विकास से इनका कोई लेना देना नहीं है, इनको सिगुफा छोड़ना। और हम बताते हैं आपको, अगर बिहार ने इसको कराया तो कमिटेड होकर के अति पिछड़ों का रिजर्वेशन बढ़ाया। और हम मानते हैं कि देश में सबसे ज्यादा पिछड़े और को सबलता narendra modi जी की सरकार ने दिया। उनतीस मंत्री इस हिंदुस्तान में पिछड़े जातियों का हिंदुस्तान में कभी नहीं बना। यह गर्व की बात है आज इस सरकार में, यह प्रजातांत्रिक सरकार है।
ये बहुत बड़ा पॉइंट बोल रहे हैं। जी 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 जी। अब मैं अब मैं अब मैं अब मेरे को rjd के पास जाना है, कंचना यादव, फिर मैं भारतीय जनता पार्टी के पास आऊंगा। मैं पहले कंचना यादव, कंचना यादव, तमाम बातें हैं अपनी जगह, लेकिन राजनीति तो अपने तरीके से चलेगी। लेकिन राजनीति का मतलब यह तो नहीं है कि अगर कोई चुनी हुई सरकार है, आप बार बार बोले, मतलब फॉरेन मीडिया में इंटरव्यू दिया राहुल जी ने और यह कहने का प्रयास किया कि यह सरकार तो गिर जाएगी। मतलब आप इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दे रहे हैं, मोदी बोल रहे हैं जी सेवन में हम मजबूत देश हैं, ये सरकार मजबूत है, और राहुल गांधी एक अखबार को इंटरनेशनल न्यूज़पेपर को इंटरव्यू दे रहे हैं और उसमें कह रहे हैं ये सरकार कमजोर है, गिर जाएगी, ये चलने वलने वाली नहीं है।
देखिए, अगर राहुल गांधी जी आपके चैनल को इंटरव्यू नहीं दे रहे हैं तो आपका और उनका मसला है, उनसे पूछिए। लेकिन आपने जातिगत जनगणना की बात कही और मेरे को पैनलिस्ट जो jdu के प्रवक्ता है उन्होंने बहुत ही एकदम सीना ठोक कर बोला कि जातिगत सर्वे हमने बिहार में कराया, ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण बढ़ाया। हम भी थे उस सरकार में और हमारे होने के बाद तब आपने वो करवाया था। नीतीश जी उसके मुखिया थे। एक सेकेंड, एक सेकेंड, नहीं नहीं नहीं, अब आप बोल रहे बीच में, ये अपडेट नहीं है, इनको मैं अपडेट कर देती हूँ, ये अपडेट नहीं है, इनको मैं अपडेट कर, अरे यार, आप, आपको, आप अपडेट, आप, आप अपडेट नहीं हो,
थोड़ा, थोड़ा डेटा करेक्ट करिए, आप नहीं थे सरकार में जब, जब ये, ये जब ऑर्डर आया था ना, आप सरकार में नहीं थे। अरे नहीं थे, गूगल कर लीजिए, ये सरकार में थे क्या? विपक्ष के नेता थे भाई।
ठीक, एक, एक, एक मिनट, एक मिनट दीजिए,
आप अपडेट नहीं हो, आपको अपडेट कर देती हूँ। जातिगत सर्वे कराना हुआ, एक सेकेंड, जाति
अरे टेबल होने के समय
कंचना जी बोलेंगी, कंचना जी
बोलने दीजिए,
में थे आप।
बोलेंगी।
जातिगत सर्वे कराना हुआ, bjp के पिटिशनर पटना हाई कोर्ट जाकर रोक लगाए, यहां तक पहुंच गए और उसके बाद जब जातिगत सर्वे हो गया, एक सेकंड चुप करिए ना, जब हो गया हमने ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण बढ़ाया,
bjp का पिटिशनर,
मैडम,
तभी पटना हाई कोर्ट ने उसको क्वेश कर दिया।
ओ झूठ
दिस इज नॉट जोक, यह जोक नहीं है, ये
झूठ झूठ।
मैडम, मैडम,
सेंसिटिव मुद्दा है। शेम ऑन यू कि bjp के पिटिशनर उसको खारिज करवाए। वो आप एक शब्द
आपको नहीं पता
लेकिन अब
नहीं बोलो,
एनेक्सर वन
तो bjp के साथ है, सरकार
सीना ठोक कर बोल रहे
एनेक्सर टू का
में है,
हो कि हमने आरक्षण बढ़ाया,
झगड़ा क्या है बिहार में।
ठीक है मैडम, मैडम
सीना ठोक कर बोल रहे हो आरक्षण बढ़ाया और पटना हाई कोर्ट ने उसको क्वेश कर दिया।
मैं सीना ठोक के सबको कहता हूं, लालू यादव अति पिछड़ों के आरक्षण के खिलाफ थे।
आपने, आपने नाइन्थ शेड्यूल में क्यों नहीं डलवाया?
नीतीश कुमार ने वर्गीकरण किया, अति पिछड़ों को आरक्षण दिया। नीतीश कुमार ने अति पिछड़ा आयोग बनाया
अमित जी, मैं बोल रही हूँ,
जी जी
इस चीज
मुझे, मुझे
जी,
की जांच के लिए कि समाज में पॉलिटिकल स्थिति क्या है।
अमित जी,
लालू यादव इसके
मेरे को रोहन गुप्ता के पास भी
आपने
खिलाफ थे,
जाना है। मैडम,
उसको नाइन्थ
पंचायत
मैडम, मैडम, मैडम,
शेड्यूल में क्यों नहीं डलवाया?
चुनाव नहीं होने दिया कभी। क्या बात कर रहे हैं आप?
आपने उसको नाइन्थ शेड्यूल में क्यों नहीं डलवाया?
लालू यादव, लालू प्रसाद यादव महिला आरक्षण के खिलाफ थे।
आपने लीगली चैलेंज क्यों होने दिया? आपने उसको नाइन्थ शेड्यूल में क्यों नहीं डलवाया?
जवाब दीजिए महिला जी, महिला जी जवाब दीजिए।
आप चाहते थे
पर
लालू जी,
ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण खत्म कर दिया
ये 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 बात, ये
लालू जी महिला
जाए, आप चाहते
एक,
आरक्षण के खिलाफ थे,
थे
एक, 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 मैं, मैं,
जवाब
ओबीसी एससी।
मैं मैं मेरा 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 निवेदन मेरा निवेदन है, एक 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 करके, एक एक
नहीं, मैं मैं बोल रही हूँ तो उनको चुप कराइए।
चलिए
करके सब बोले।
मेरा एक सिंपल सा
बोलिए बोलिए,
आप अपनी वो चालीस सेकंड बात रखें, लेकिन
सवाल है, मेरा मेरे
अच्छा बोलिए।
लेकिन देखिए, नहीं नहीं लेकिन देखिए, एक एक सेकंड एक सेकंड, आपके बीच में बोले, मैंने उनको रोक दिया, मैंने उनको रोक दिया, मैंने उनको रोक दिया मैडम, आप ही बोले, आप ही बोले।
नहीं नहीं एक सेकंड, नहीं मुझे दस सेकंड बोलने दीजिए, वो मेरे बीच में इंटरप्ट किए, मुझे दस सेकंड बोलने दीजिए, मेरे बीच में इंटरप्ट किए, मेरे बीच में इंटरप्ट किए हैं वो।
मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूं, आप बोलिए।
नहीं, बहुत थैंक यू, थैंक यू, फिर से मांगिए, फिर से मांगिए।
That's a good gesture. Okay बोलिए मैडम प्लीज, आप बोलिए।
हमने आरक्षण बढ़ा, लगातार हमने मांग की केंद्र सरकार से कि उसको नाइन शेड्यूल में डाला जाए ताकि उसको लीगली चैलेंज नहीं किया जा सके। क्यों नहीं डाली इनकी केंद्र की सत्ता, क्यों नहीं डाली?
ठीक ठीक है
वो चाहते थे कि उसको क्वेश कर दिया जाए, वो चाहते थे ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण बढ़ा खत्म कर दिया जाए।
मैडम, एक एक सीधा सवाल है और इसका सीधा सी, सीधा सीधा जवाब है। एक सीधा सवाल और इसका सीधा जवाब तीस सेकंड में, फिर मैं रोहन जी के पास चले जाता हूं। बड़ी सारी बातें हो गई, लेकिन मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं आया। मैंने बोला कि जब चुनी हुई सरकार है, दो सौ नब्बे वाली सरकार है, दो सौ चौरानवे वाली सरकार है, तो उसके गिरने के सपने आप क्यों देख रहे हैं? आपके पास तो नंबर भी नहीं है। अगर मतलब मैं मानूं आप, आप बिहार को भी तोड़ लें, मतलब आप rjd को भी तो, सॉरी jdu को भी तोड़ लें, टीडीपी को भी अपने पास ले जाएं, तब भी सरकार नहीं बना पाते आप लोग।
देखिए, हमें किसी को तोड़ने और जोड़ने का कोई शौक नहीं है, लेकिन सुनिए सुनिए सुनिए, आप पूरी बात सुनना सीख लीजिए।
तो फिर काहे कह रहे थे राहुल जी? जी मैडम जी।
लेकिन जिस तरह से आरएसएस इनको अहंकारी बोल रही है, जिस तरह से आरएसएस इनको सबक सिखा रही है, इनके ही पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन हमें कहने की कुछ जरूरत नहीं है। अहंकार से अहंकार से भरे हुए हैं और, और इनको हर बात पर ये जो एक सौ डेढ़ सौ हमारे सांसद निलंबित कर दिए थे ना, वो नहीं कर पाएंगे।
तो आजकल आप आरएसएस को सुन रहे हैं, आप नहीं कर पाएंगे।
रेल दुर्घटना होगा जवाब देना पड़ेगा, पेपर लीक होगा जवाब देना पड़ेगा।
देखिए अब मैं रोहन जी के पास चलता हूं। रोहन जी, बड़े सारे सवाल हैं, बड़े सारे प्रश्न हैं और आपने बड़ा धैर्य दिखाया, इसके लिए भी आपका अभिनंदन है जी। लेकिन बात यह है कि बार बार अभी सुप्रिया श्रीनेत जी ने भी कहा कि पहले तो राहुल जी थे, अभी तो प्रियंका जी चुनाव लड़ रही हैं, जीत के आएंगी तो वो मेंबर होंगी। पहले तो राहुल जी थे, राहुल जी ने परेशान कर रखा था, प्रियंका जी भी आ रही हैं। अब ये मैडम भी कह रही है कि देखिए अब वो नहीं कर पाएंगे संसद में, तो पहले कर पाते थे। आपने पहले ऐसा किया क्या है? ये डरे हुए हैं सब लोग, ऐसा क्या कर रखा है आप लोगों ने?
देखिए अमित जी, पहली बात तो जो
मतलब, मतलब मन में ऐसा इनके एक डाउट है कि अब आप वो नहीं कर पाएंगे, तो आप डरा के रखना चाहते थे।
परिणाम, देखिए पहली बात है अमित जी, किसी को दबाने की बात नहीं है। लोकतंत्र का पर्व पूरे देश ने बहुत बहुत सफलता से उसको मनाया। जिस प्रकार से चुनाव संपन्न हुए पूरे विश्व में एक जोरदार, और इलेक्शन कमीशन को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि इतने आक्षेप प्रति आक्षेप के अगेंस्ट में इतना बड़ा चुनाव रिकॉर्ड टाइम में, उसके रिजल्ट भी रिकॉर्ड टाइम में, हम सबको उसके लिए, देश की जनता को, देश के लोकतंत्र को धन्यवाद होना चाहिए।
बिल्कुल जोरदार तालियां देश के लोकतंत्र के लिए।
देखिए परिणाम जो भी आता है अमीश भाई, देश का जो जनादेश है सबको उसको स्वीकार करना चाहिए और स्पोर्टिंगली स्वीकार करना चाहिए। चुनाव के पहले जब ये इंडी गठबंधन बना, उन्होंने दावे किए कि दो सौ पचानवे हमारी सीटें आएंगी, वो नहीं आई, उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठा। और दूसरी एक चीज हमको समझनी पड़ेगी, उन्नीस सौ नवासी से मैं, मैं यही कहूं, मैं यही कहना चाह रहा हूं कि कोई भी पार्टी, आज एक छात्र होशियार है, अगर वो हंड्रेड परसेंट का अपना लक्ष्यांक जो सेट करता है और अगर पिचानवे मार्क करे तो, तो फेल हो गया, और पैंतीस परसेंट वाले चालीस परसेंट लाते अरे वो तालियां हो गई, मॉरल विक्ट्री हो गई।
पर आपने भी दावा किया चार सौ आएंगी।
ये कहां का जनादेश है भाई साहब? आपकी मॉरल विक्ट्री आपको मुबारक। उन्नीस सौ से 2014 तक अमीश भाई जितनी भी सरकारें बनी उससे ज्यादा सीटें इस सरकार की आई है, फिर भी इनको लगता है कि इनकी मॉरल विक्ट्री है। तो मैं धन्यवाद देना चाहूंगा ऐसे विपक्ष को कि ऐसा विपक्ष हर सत्ता पार्टी को मिले कि जिसकी 50 से 99 सीट आने पे भी अपनी मॉरल विक्ट्री उसको दिखाई देती है। और यही ट्रैक रिकॉर्ड रहा तो आने वाले 30 साल तक इनकी सरकार नहीं बनेगी कि हर 5 साल में 50-50 सीटें बढ़ेगी। ये खुश है, हम भी खुश हैं।
लेकिन अगली बार 50 हो गई तो 150 पहुंच जाएगी कांग्रेस।
अरे भाई साहब ऐसे नहीं होगी ना, आप उनकी कौन सी सरकार रिपीट हुई मुझे बताइए। आज मैं एक और एक चीज कहना चाहूंगा अमीश भाई, देखिए जनादेश का स्वीकार करना चाहिए और आज इन्होंने तय किया हुआ था कि ईवीएम पे ठीकरा फोड़ना है, जो 50 से 99 हो गए खुश हो गए।
ये फैक्चुअल है कि उनकी सरकारें रिपीट कम होती है।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं आ रहा हूं, नहीं जरूरी है, बीच में मैं बीच में नहीं
दिल्ली में गवर्नमेंट रिपीट हुई है,
नहीं देखिए लॉन्ग
बोला किसी के, मैंने आराम
केंद्र में
स्टैंडिंग, नहीं नहीं नहीं, नहीं
से मेरी बात सुनिए,
रिपीट किया है, ये कौन सा?
अमीक भाई, अमीक भाई, लॉन्ग स्टैंडिंग government Bharatiya Janata party retain कर पाती है।
मैंने मेरे कभी बीच में नहीं बोला हूं।
गुजरात में 25 साल है, इसके अलावा मध्य प्रदेश के अंदर 20 साल से ऊपर है।
एग्जैक्टली, और ये जोरदार तालियां होनी चाहिए कि 15 साल के बाद पहली बार यह हुआ है देश के इतिहास में, दूसरी बार हुआ है कि तीसरी बार किसी एनडीए गठबंधन जैसे गठबंधन को देश ने चुना है, हमको उसका गर्व होना चाहिए।
ये सब हार्ड फैक्ट्स है। नहीं नहीं नहीं, we can't. बिल्कुल
दूसरी बात अमीश भाई, आज जो कांग्रेस पार्टी कहती है कि मॉरल विक्ट्री, जो कर्नाटका हिमाचल दो राज्यों में उनकी सरकार है, वहां पे लोकसभा के चुनाव के परिणाम देखिए, वहां पे उनकी सीटें कम, हिमाचल में एक भी नहीं जीते, कर्नाटक में माइनस हुए। उड़ीसा और आंध्र की बात करें, एनडीए की दो नई सरकार चुन के आई। अरे भाई काहे की मॉरल विक्ट्री, आप खुश रहिए, यही गुजरात में उनकी मॉरल विक्ट्री हुई थी, जनता ने साफ कर दिया। तो मुझे लगता है कि जनादेश को स्वीकार कीजिए और जनादेश बहुत मजबूती से जनादेश एनडीए की फेवर में दिया है। देश के इतिहास में एनडीए गठबंधन का तीसरी बार चुना जाए, सिर्फ दूसरी बार हुआ है, तो उसको जोरदार धन्यवाद से आगे बढ़िए।
ये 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 वाकई हिस्टोरिक मूवमेंट है देश के लिए। तीसरी टर्म में पंडित नेहरू आए थे और उसके बाद narendra modi आए हैं। मैं राजेश गुप्ता,
सत्रह साल थे सरकार में वो, सत्रह साल मोदी जी का हुआ क्या?
अरे
नहीं नहीं,
सत्रह साल थे,
हो जाएगा, वो भी हो
तीसरी टर्म आई है।
जिस दिन हो जाएगा उस दिन हिस्टोरिक
जाएगा, जैसे आप चल रहे हैं 20 साल होंगे,
नहीं, अब आप चाह रहे 17 साल ही पूरे हो जाए
बोलिएगा, जिस दिन सत्रह साल वो कंप्लीट कर लेंगे
20 साल
तो अब ये तो
ना,
होंगे।
आपके ऊपर है अब।
जिस दिन सत्रह साल कंप्लीट कर लेंगे उस दिन हिस्टोरिक बोलिएगा।
ठीक है, नहीं नहीं, ओके ओके ओके, आप कह रहे हैं मतलब पंडित नेहरू के मुकाबले ना रखें।
नहीं नहीं नहीं, वही कह रहे, सत्रह साल जिस दिन कंप्लीट कर लेंगे उस दिन हिस्टोरिक बोल दीजिएगा, और नौ बार जेल भी भेज दीजिएगा। नेहरू जी नौ बार जेल गए थे।
Okay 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 okay, Rajesh Gupta तो कह रहे पंडित नेहरू के साथ कंपैरिजन मत करिए। राजेश गुप्ता जी, रोहन गुप्ता ने एक बहुत साफ गोई से बात बोली कि हमने अपना टारगेट सेट किया 100 का, हमारे नंबर आए 95 और सामने वाले के जो नंबर है वो उनके सामने है, यानी अपने बाल खुद ही हजामत कर रही है विपक्ष और बोल रही है कि देखिए।
देखिए अमीश भाई, ये कह रहे हैं कि 100 नंबर की पढ़ाई करी, नंबर आए 80। ये भूल गए कि जो 100 नंबर की बच्चा पढ़ाई कर रहा था, पढ़ाई तो कभी कर ही नहीं रहा था। उसके पास में हेडमास्टर साथ में था ईडी नाम का, एक टीचर साथ में था सीबीआई नाम का, एक इलेक्टोरल बॉन्ड नाम का मॉनिटर साथ में बैठा हुआ था। पर्चे की नकल होने के बाद में भी 70 नंबर लेके आए हैं, पूरे पर्चे नकल मारे इन्होंने। इन्होंने ईमानदारी से चुनाव नहीं लड़ा, इन्होंने एक माहौल, एक बवंडर, ED, CBI, income tax, electoral bond और बुरा मत मानना मीडिया, उसके साथ में पूरा एक माहौल बनाया। 400 पार, अब की बार 400 पार।
उसके बावजूद भी दो सौ बहत्तर भी नहीं आई, इसलिए हार है। ये मोरल विक्ट्री हमारी नहीं है, आपकी हार है। आपको इस बात को समझना चाहिए। आपने इतना गदर मचाया, आपने कहा आपने यहाँ तक कह दिया मैं पैदा ही नहीं हुआ हूं, अपनी मां का अपमान है ये। मेरा ये कहना कि मैं पैदा नहीं हुआ, मैं तो ऊपर से टपका हूं,
पर कब बोला प्राइम मिनिस्टर ने ये?
क्या भाषा है ये, क्या
मैंने तो, मैं तो देवता हूं, मुझे तो डिवाइन लगाई
नहीं
भाषा है
देता है। नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं,
ये, ये किस
बोला उन्होंने,
हम मेरे हमारे
प्रकार की बात है,
बोला उन्होंने, उन्होंने बोला कि मेरा जन्म
इंटरव्यू में बोला, बिल्कुल नहीं बोला, नहीं बोला प्रधानमंत्री,
ये क्या
नहीं हुआ है, मुझे
नहीं नहीं,
व्यक्तिगत टिप्पणी की?
महसूस होता है मैं डिवाइन हूं।
प्रधानमंत्री जी ने, प्रधानमंत्री जी ने बोल, प्रधानमंत्री जी ने ये नहीं बोला।
नहीं, उन्होंने बोला मैं डिवाइन हूं। इतना घमंड, इतना अहंकार।
उन्होंने बोला मैं बायोलॉजिकली पैदा हुआ हूं, लेकिन उन्होंने जब सवाल पूछा गया कि आप इतनी मेहनत कैसे कर लेते हैं, नहीं नहीं नहीं, कोई, कोई, क्योंकि हमारे इंटरव्यू को आप कोट कर रहे हैं इसलिए मुझे बोलना पड़ेगा, इसलिए मुझे बोलना पड़ेगा, मैं क्लिप दिखा सकता हूं पूरी।
सुनिए सुनिए, एक मिनट, अरे कुछ रोहन गुप्ता जी के लिए भी छोड़ दो यार, कुछ रोहन गुप्ता जी के लिए भी छोड़ दो, आप रुक जाओ, ठीक है। सुनो, मेरे, मेरे देखो आपने मुझे पांच, नहीं, मेरी बात देखिए, उन्होंने कहा मैं बायोलॉजिकल पैदा नहीं हुआ हूं, बकायदा और कैसे होते हैं बायोलॉजिकल, कैसे होते हैं?
बोलिए, ओके। नहीं बोला उन्होंने ऐसा, नहीं बोला ही नहीं, बोला ही नहीं, बोला ही नहीं, मैंने खुद सुना है।
माताजी द्वारा ही होते हैं। इस तरीके के मजाक बनाना, घमंड, कांग्रेस साफ भारत, इसका मुक्त भारत। देखो लोगों ने क्या करा, उसी यूपी के अंदर, उसी अयोध्या के हार गए। भगवान राम ने बता दिया कि भगवान राम किसके साथ है। भगवान राम के मेम्स बनाते थे, हम साथ लेके आ रहे भगवान राम को। इतना मजाक उड़ाना भगवान का, क्यों भाई? आपको इतना अहंकार हो गया था, क्या हुआ? आप राजस्थान में हार रहे हो, आपका हरियाणा में अंदर क्या हुआ, आप देखिए यूपी के अंदर आपका क्या हुआ, क्यों हुआ ये? इसको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि जितने आगे हमने सरकार बना ली, हमने सरकार बना ली।
नहीं तो आपका दिल्ली में क्या हुआ?
एक मिनट, एक मिनट,
एक जगह सात में से जीरो आया, पंजाब में आपकी सरकार है जी, क्या नंबर आया आपका?
बता रहा हूं, बता रहा हूं, जरा देखिए अमीश भाई, अमीश भाई सुनो, सुनो अमीश भाई, अमीश भाई,
कमाल की बात कर रहे हैं आप लोग, जवाब दीजिए ना इस बात का। दिल्ली में सात गठबंधन किया, जिस पार्टी को आपने चुनाव हराया, आइडियोलॉजिकल कॉम्प्रोमाइज करके उसके साथ गठबंधन किया। और यही मंच था, मैंने बोला था दिल्ली के अंदर कन्हैया कुमार को टिकट देने के बाद आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का क्या हाल होगा, ये लिख के ले लो, और वही रिजल्ट आया।
अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई,
पंजाब में आपका क्या हाल हुआ?
अमीश भाई सुनो, अपनी बात कह ली।
क्या हाल हुआ? नहीं नहीं, आपने कही अपनी बात।
अब मेरे को लगता है कि रोहन जी की जरूरत है यहां पर, नहीं तो आप बीच में बोलो जाओगे, मेरे को फायदा क्या है?
नहीं नहीं, मेरे को क्यों आप अपने नहीं तो बोल, काउंटर तो जवाब दूंगा ना आपको।
मुझे बोलने दो। आपने नहीं, आपने, आपने कहा दिल्ली में क्या हुआ। देखिए ये ऐसा बहुत बार देश के अंदर हुआ है, जब राज्य के अंदर अलग सरकारें हुई है, लोगों ने केंद्र में अलग वोट दिया है। दिल्ली के अंदर यहीं पे खड़े हो ना, यहीं रहना आप, अभी दो चार महीने में चुनाव होने वाले, बिल्कुल यही होगा। तीन ऑटो में बैठ के आते थे पंद्रह, तीन, तीन विधायक जीते थे bjp के, उसके बाद फिर चुनाव हुआ, खूब इन्होंने शोर मचाया।
अभी जो चुनाव गया उसकी बात कर लेते हैं।
कितने आए? हाँ आठ आए। यहीं बैठ के देखिएगा, दिल्ली की जनता बहुत क्लियर है इस मामले में, अलग अलग वोट दे रही है, उसमें क्या है?
रोहन गुप्ता जवाब, रोहन गुप्ता जवाब, सत्यप्रकाश मिश्रा जवाब। ओके ओके, अब आपने साढ़े तीन मिनट बोला, रोहन गुप्ता जवाब।
देखिए, आम आदमी पार्टी प्रवक्ता जो बात कर रहे हैं, जो उनके साथी हैं इंडी गठबंधन में कांग्रेस पार्टी, उन्होंने केजरीवाल का साथ छोड़ दिया। मुझे बताइए, जो गठबंधन ठगबंधन हुआ चुनाव के लिए, अभी दिल्ली में पानी के मामले में तो कांग्रेस इनके सामने खड़ी, तो देश की जनता को बेवकूफ क्यों बना रहे हैं? और देखिए, जनता ये स्वीकार नहीं करती इस प्रकार के गठबंधन। आप पहले लड़ रहे हैं, एक दूसरे को गाली दे रहे हैं, और बाद में आप जैसे ही चुनाव आते हैं उसके बाद में वापस अलग हो जाते हैं। ये क्या तरीका है? उनके चक्कर में महात्मा गांधी की तस्वीर कांग्रेस के पंजाब के जो नेता है उनके दफ्तर से गायब हो गई। ये इनकी संगत का असर है।
अरे
जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी का हाल दिल्ली की जनता ने, उन्होंने बहुत इमोशनल क्रिएट करने का ट्राई किया, इमोशंस बनाएंगे, क्या हुआ, क्यों हराया जनता ने? आप जनादेश को तो स्वीकार कीजिए। आपका होम स्टेट है, वहां पे हार रहे हैं और पूरे देश में घूम रहे हैं, भाई साहब साफ हो जाएंगे, यही आपका अहंकार है।
लेकिन लेकिन यह बात तो सही है कि आपके घर में आपकी दुकान बंद हो रही है और आप पूरे देश में घूम रहे हैं और बोल रहे हैं कि ये कर रहे हैं हम, बताइए।
आप सुनिए, आपको लगता है हमारी दुकान बंद हो रही है, हमारे को,
नहीं, लोकसभा में तो बंद है तीसरी
लगता नहीं हो
हमारे
वाली,
चुकी है।
को, हम सुनिए, सुनिए, हमारा शोरूम आपको दिखाई दे जाएगा, तीन मिनट रुक जाओ, हम आपको दिखा देंगे। और आइए सुनिए, सुनिए, ये इतनी बात तब कर रहे हैं कि क्योंकि देश की जनता ने देखा महाराष्ट्र में जो गदर मचा रहे थे, अजित पवार करप्ट है, सत्तर हज़ार करोड़ की
तो लोकसभा चुनाव फ्रेंडली लड़ रहे थे।
अरे दिल्ली की तो बात कर लीजिए।
नेचुरल गैस पार्टी, उसको अपने साथ में बिठा लिया, बिठाया, शिवसेना को तोड़ा, शिवसेना को तोड़ा, उसके बाद में आदर्श घोटाले का इल्जाम लगाने के बाद में उस आदमी को भी आप लेके आ गए अपनी पार्टी में।
अच्छा दिल्ली में क्यों हारे वो बताइए।
लोगों ने क्या जवाब दिया? इतनी बेईमानी के बाद में आप देखिए सब पार्टी को, इनके कोई संस्कार नहीं है, ये जीतने के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
इनके पास दिल्ली को छोड़ के पूरे देश के लिए आर्ग्यूमेंट है।
हमारा सवाल इस सत्रह साल की सरकार से, दस साल narendra modi का रिजीम और सात साल हमारा उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री जी हमारे हैं योगी जी। हम ये पूछना चाहते हैं कि आप युवाओं को शिक्षा नहीं देना चाहते हो। कल ये युवा तैयार होंगे जब नौकरी करने जाएंगे, आरओ हो या ए आर ओ हो या यूपी पुलिस हो या शिक्षकों की भर्ती हो, दास्ताने पर्चा लीक है उत्तर प्रदेश में। मैं ये कह रहा हूं कि सरकार कोई भी हो, क्या हम सब लोग मिलकर ये फैसला कर सकते हैं कि इनके भविष्य से कोई किसी को हम लोग खेलने नहीं देंगे? लेकिन रोजगार सृजन करने में ये सरकार नाकाम रही है, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। अखिलेश यादव जी भारत की संसद में जो पहली बार समाजवादियों की सबसे बड़ी लड़ाई है कि प्रधानमंत्री जातिगत जनगणना पे केसी त्यागी जी ने बहुत ही सीरियस स्टेटमेंट दिया था, अभी एक हफ्ते पहले का है, या तो हमारे दोस्त jdu के बैठे उसको कंडेम कर दें। उन्होंने कहा कि jdu का सबसे बड़ा मुद्दा जातिगत जनगणना है केंद्र के स्तर पर, नंबर वन। उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा मुद्दा है कि जो अग्निवीर है वो खत्म होनी चाहिए, ये जो ठेके का आर्मी का नौकरी है। तीसरा उन्होंने कहा कि यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म सिविल कोड में वो रिव्यू चाहते हैं। तीन तो ये बात रही, लेकिन हम ये चाहते हैं, किसी त्यागी साहब का है, आप चलवा लीजिए, आप स्टेटमेंट चलवाइए, आप पीटी, आप पी, आप पीटीआई का यूएनआई का बाइट चला लीजिएगा,
केसी त्यागी ने बोला कि अग्निवीर खत्म होनी चाहिए। आ, okay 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 नहीं नहीं ठीक है ठीक है, काउंटर जवाब वहां से आना चाहिए, क्योंकि देखिए मेरा कहना है कि अग्निवीर को ठेके की नौकरी कहना जायज नहीं है।
हम आपको बता रहे हैं।
ओके बोलिए आप।
तो
यूनिफॉर्म सिविल कोड पर हमारी पहली भी पार्टी ने स्टैंड बहुत क्लियर किया हुआ है, अभी की बात नहीं है कि इन प्रिंसिपल हम यूनिफॉर्म सिविल कोड पे सहमत हैं, लेकिन शर्त है कि इसके तमाम स्टेक, तमाम स्टेक होल्डर से बात करिए, चर्चा
लेकिन, लेकिन शर्त है, लेकिन शर्त है, यही
एक सेकंड सुने,
करिए,
बात, यही बात, नहीं नहीं
उनको भी कहने देना, अगर कोई jdu का है तो वो बोले इस बात पे,
चर्चा करिए, चर्चा करिए,
नहीं,
अमीक जमाई की बात है।
सभी स्टेक होल्डर से बात करिए, इस पर चर्चा करिए, जो मॉडल आएगा उस पर बात आएगा।
वही तो बात कह रहे हैं हम लोग,
अग्निवीर
अग्निवीर पर हमने नीति की समीक्षा की हमेशा वकालत करी है और अभी भी उस प्रस्ताव को हमने कहा है कि अग्निवीर की समीक्षा होनी चाहिए।
वही बात तो कह रहे हैं हम लोग।
अगर युवाओं में कोई निराशा या कोई बात इस पर गई है तो किसी भी नीति की समीक्षा हो सकती है।
आप उसके साथ हैं, अरे आप उसके साथ हैं, बताइए,
रुक जाइए आप, अरे रुकिए भाई,
अरे साहब,
बता दीजिए साथ है तो।
अरे चाय पिलाएंगे आपको, रुकिए,
युवा, युवा सामने है,
अरे चाय नहीं पिलाया, पी लेंगे,
चाय पिलाएंगे, रुक
युवा सामने है।
साथ है नहीं है बताओ, अग्निवीर में साथ है तो बताओ।
जाइए थोड़ा। हाँ, अग्निवीर पे समीक्षा। अब ये कुछ मिसकोट कर देते हैं जातिगत जनगणना।
मुस्लिम आरक्षण पे, मुस्लिम आरक्षण पे
जो पार्टी जातिगत जनगणना बिहार में करा चुकी और जो पार्टी पहले देश में करा के बैठी थी, राहुल गांधी को इसकी जानकारी है, कांग्रेस पार्टी ने इस देश में जातिगत सर्वे कराया था, उसका डेटा
एक, एक सेकेंड,
ठीक है,
क्या हुआ, खा गए।
एक सेकेंड,
लेकिन राहुल गांधी तो कह रहे हैं कि मोदी नाम का गुब्बारा अब, अब, अब
वाह।
एक सेकेंड,
फूल गया है, अब फट चुका है।
मैं अब थोड़े सदन,
अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी,
इस पे क्या कहना चाहते हैं आप, जो भाषा का इस्तेमाल किया राहुल
देखिए, देखिए
अमीश जी, अमीश जी,
जी ने? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, तीस
वो बहुत, मुझे,
एक सेकेंड।
सेकंड।
मुझे, मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि राहुल जी ऐसी भाषा का इस्तेमाल करेंगे, ऐसे वो संसद में आंख मार लेते हैं, कभी चुम्मा, कुछ कुछ करते रहते हैं। तो फिर भी मैं चाहता हूं थोड़ी वो, थोड़े वो तिरानवे, चौरानवे, अंठानवे सीट पे थोड़े ठीक हुए, लेकिन सदन की गरिमा, सदन की गरिमा।
मैं ऑब्जेक्ट करती हूँ, मैं यहाँ मैं ऑब्जेक्ट करती हूँ, या तो ये कॉमेडी के मूड में आए हैं यहाँ पर, या तो इनको किसी की कोई परवाह नहीं है,
लग रहा बच्चे तालियाँ बजा रहे थे इसलिए।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
या तो ये कॉमेडी।
नहीं नहीं, सदन,
मैं ऑब्जेक्ट
क्या यार मज़ाक
अरे तो राहुल गांधी संसद में आँख मारेंगे तो हम चर्चा
करती हूँ, मैं ऑब्जेक्ट करती हूँ इसका,
एक सेकंड, वो कह रहे हैं
नहीं करेंगे, वाह।
मैं ऑब्जेक्ट
आपका ऑब्जेक्शन है।
बच्चे तालियाँ
एक
करती हूँ।
कॉमेडी शो
सेकंड, एक एक
नहीं नहीं,
में जाया करो।
मैडम मैडम को टाइम दीजिए, मैडम मैडम को टाइम दीजिए।
कॉमेडी नहीं, अगर राहुल गांधी सदन में आँख मारेंगे तो हम तो बताएँगे।
सर्कस नहीं है ये,
एक सेकंड, कॉमेडी शो, एक सेकंड, आपको
इनको कॉमेडी शो में भेजा करो।
कॉमेडी शो नहीं है ये।
कॉमेडी क्या लग रहा है इसके अंदर?
नहीं, ये कपिल मिश्रा शो में
क्यों नहीं?
अच्छा अच्छा, एक
आना चाहिए, amish devgan शो में नहीं आना चाहिए इनको।
रा, राहुल गांधी
कपिल
सेकंड, एक second,
आँख मार रहे थे, कॉमेडी
मिश्रा के भेजो।
all audios down,
था।
घंटा तुम आज कॉमेडी बजवा रहे हो,
all audios down. आपको कॉमेडी
अच्छा, राहुल गांधी संसद में
सीटी भी बजवा रहे हो।
देखिए, राहुल गांधी ने, राहुल गांधी ने, राहुल गांधी ने आँख तो मारी थी, इसमें तो कोई गुरेज नहीं है।
आँख
तो मोदी जी ने ऐसे ऐसे करा था, तो
देखिए
ओके, तो करिए, करिए, आप भी
मोदी जी ने भी ऐसे ऐसे
सुनिए,
करिए।
करा था, कोई बात है
जिस जिस
ओके,
यार।
टर्म का इन्होंने उपयोग किया उसको लेकर स्मृति ईरानी सबसे ज्यादा चिल्लाई थी, जनता ने उनको नकार दिया और उस शब्द का इस्तेमाल यहाँ पर मत करिए। और दूसरा, इनका याददाश्त बहुत कमजोर है।
हो गया, हो गया, इस चीज को समझिए। राहुल गांधी के नौटंकी को हम लोग बताएँगे, जनता नकारे स्वीकारे वो एक अलग प्रश्न है।
2000 सुनिए, 2020 में आप bjp के साथ लड़े, हमारे साथ आप आए, तब जाके
अच्छा ठीक है,
जनता इस नहीं, जनता नकारे स्वीकारे अलग प्रश्न है।
जातिगत सर्वे हुआ, तब जाकर ओबीसी एससी एसटी का आरक्षण
कंचना यादव को दीजिए।
आप चार सीट पे आ
बढ़ाया गया।
सत्य
गए, आपको क्यों
अगर
जी, सत्य
नकारा?
आपको नहीं मालूम है,
जी, सत्य जी, निवेदन स्वीकार करिए,
आपको चार सीट दिया जनता ने,
आपको अपने पार्टी के
आप बोलिए।
आपको क्यों नकारा?
बारे में नहीं, उन्हें चुप कराइए।
आपको चार सीट
अब सत्य जी, सत्य जी, मेरा निवेदन है, मेरा निवेदन है, शांत रहिए।
ये छह महीने बाद तो राहुल गांधी, पहले तो राहुल गांधी के साथ बोल रहे
मैडम, मैडम 40 सेकंड बोल, मैडम एक मिनट बोल ले।
नहीं,
ओके
थे।
आपकी याददाश्त कुछ कमजोर हो गई हो तो मैं याद दिला देती हूँ।
बोलिए,
दिलाइए।
15 में आप हमारे साथ लड़े, bjp के साथ चले गए, फिर बीच में उनके साथ लड़े, हमारे साथ आए, और
हाँ,
अरे हम आपके साथ गए थे, आप चोरी करने लगे, नौकरी के बदले मिट्टी खा गए, करते क्या हम?
जब जात, चुप कराइए यार उनको, चुप कराइए। और जब जातिगत, उन्हें चुप कराइए। दिस,
बोलिए, बोलिए, आप
नौकरी,
ये
बोलिए, आपकी आवाज आ रही है।
नौकरी के बदले जमीन ले लिया, जांच
कॉमेडी, ये कॉमेडी शो नहीं है,
एक सेकंड, सत्यप्रकाश मिश्रा
चल रही है।
कॉमेडी शो नहीं है।
शांत।
आप थोड़ा माइंड योर लैंग्वेज प्लीज।
सत्य जी प्लीज, प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है।
ये जिस तरीके से हुटिंग मजाक होगा ये बिल्कुल गलत है।
क्या हुटिंग हो रही है?
नहीं नहीं, ये हो, वो क्या हो रहा है, मजाक हो रहा है।
अरे नौकरी के बदले
ओके,
एक
जमीन ले लिया, ये हुटिंग
आप अपनी बात
सीरियस डिबेट होनी चाहिए ना, एक
लग रहा है आपको?
रखिए, आप,
सीरियस डिबेट होनी चाहिए। देश के मुद्दे
नहीं नहीं, आप,
नहीं नहीं, नौकरी के
मजाक हो रहा है, आप क्यों करते हो
आप भी चुप
बदले जमीन खाया,
ऐसे बच्चों को बचाओ
करवाइए,
नौकरी के बदले जमीन
जो सीरियस है।
आप, आप
क्या मजाक उड़ा रहे हैं ये?
लिया, केस चल रहा है,
बोलिए।
क्या मजाक उड़ा रहे हैं?
ये हुटिंग लग रहा है आपको?
नहीं
एक सेकंड, एक सेकंड,
अच्छा वाह,
ये नहीं चलेगा। सीरियस बात पर डिबेट करो,
राजेश गुप्ता, राजेश,
नकाब उतरता है चेहरे से तो हुटिंग लगता है आपको।
सीरियस डिबेट होनी चाहिए। मजाक बनाते हो तुम लोग देश का,
तो सीरियस डिबेट ही हो रही है भाई।
किसी, किसी मुद्दे पर
नहीं नहीं, कोई बदतमीजी नहीं हो रही राजेश, राजेश जी, शांत होइए।
बदतमीजी हो रही है ये। नहीं नहीं, ऊ नहीं होगा, ऊ नहीं होगा, ऊ नहीं
लोकतंत्र है ये,
राजेश जी, कोई हू नहीं हो रहा,
होगा, बिल्कुल
लोकतंत्र है।
शांत रहिए। नहीं, ये तमाशा करने की जरूरत
कहीं कोई मजाक नहीं होगा। ये बदतमीजी
लोकतंत्र में ताली भी बजेगा,
नहीं है यहाँ पर। नहीं, तमाशा
नहीं चलेगी ये,
आलोचना भी होगी।
मत करिए यहाँ पर। नहीं नहीं,
बदतमीजी बना रखी है,
ये
तमाशा मत करिए।
बदतमीज आदमी
लोकतंत्र है, बजाओ ताली।
नहीं नहीं, कमाल है।
देखिए,
आप बोलिए, एक सेकंड, एक सेकंड,
लोकतंत्र में
अगर
एक सेकंड, ऑडियो, एक सेकंड,
जनता को ताली बजाने का अधिकार है, आप
बदतमीजी करे जा रहे हैं।
एक सेकंड, एक सेकंड।
तानाशाही हैं। लोकतंत्र में जनता को ताली बजाने का अधिकार है,
कार्यकर्ताओं को बिठा के
कोई कार्यकर्ता नहीं बैठा हुआ, पब्लिक आई हुई है
आप तानाशाही हैं।
नहीं नहीं, ये कोई तरीका नहीं है, कोई
सर। बोलिए, बोलिए, बोलिए।
मैं,
पब्लिक नहीं है इसके अंदर से, मैं गारंटी देता हूं आपको।
नहीं नहीं, कमाल की बात है। आप, आप, आपको आपकी गारंटी का मैं क्या करूं सर, मुझे अपनी पब्लिक पे विश्वास है ना।
ना ना ना, नहीं, क्या क्या आपको सिर्फ मोदी की गारंटी चाहिए, सिर्फ
ओके, आप बोलिए,
मैं,
मोदी की गारंटी चाहिए,
मैडम को बोलिए, मैडम को
मैं भी,
ये
बोलने दीजिए।
मैं
नहीं होगा बिल्कुल भी।
मैडम सर, अब आप बीच में बोल रहे हैं बार बार।
भी एक सेकंड,
नहीं तो ये नहीं बोलेंगे ऐसे।
एक सेकंड, आप मैडम को नहीं नहीं, आप मैडम को बोलने दीजिए।
मैं आपसे कह रहा हूं, इनको बोलने दीजिए, क्लियर पॉइंट होने दीजिए।
जनता को निर्धारित आप नहीं कर सकते, आप कमांड नहीं कर सकते सर, मैडम को बोलने दीजिए प्लीज।
ये कोई तरीका नहीं है, ये कोई तरीका नहीं है।
मैं लास्ट टाइम मैं भी गारंटी दे रही हूँ, अगर हमारे बीच में ये बोले तो मैं एक सेकंड में ये छोड़कर मैदान चली जाऊंगी, मैं
आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए।
मैं तो
चली जाऊंगी। इस
ये हम छोड़ेंगे, मैं
कई बार बोला, बोलिए
तरह के हू हल्ला, इस ये
भी छोड़ता हूं। इन्होंने होटिंग करी, हम जा रहे हैं,
आप, बोलिए
सीरियस पब्लिक डिबेट है, सीरियस
हम जाएंगे, हम नहीं छोड़ेंगे।
आप, बोलिए
पब्लिक डिबेट है। आपने
आप शांत
ये कोई तरीका नहीं है,
अपमान किया,
आप, बोलिए,
बैठिए, इनको बोलने दीजिए।
ये नहीं करेंगे ऐसे।
आपने महिलाओं को
अरे आप बोलिए ना,
अगली बार करेंगे, हम बैठ जाएंगे।
अपमान करने वाला शब्द का इस्तेमाल किया।
सत्यप्रकाश मिश्रा शांत होइए आप,
अरे आप बोलिए।
चुप रहिए।
सत्य जी शांत होइए, मेरा रिक्वेस्ट है।
अगर इन्होंने बदतमीजी करी, हम नहीं छोड़
बोलिए, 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 आप
मैं एक नहीं
अब।
बोलिए, बोलिए, आप बोलिए, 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 बोलिए,
नहीं नहीं नहीं, उन्हीं से डिबेट कराइए।
आप फालतू बुला के
बोलिए।
पब्लिक डिबेट में ये बदतमीजी
आप देश के लिए काम
आप राजेश गुप्ता शांत होइए ना, मेरा निवेदन है।
कर रहे हैं।
ओके,
पब्लिक डिबेट है, सीरियस मुद्दा है, देश का मुद्दा है, नौजवानों का मुद्दा है, किसानों का मुद्दा है, और यहाँ ये गंदी लैंग्वेज का उपयोग कर रहे हैं और आप लोग तालियां बजा रहे हो।
बीस हजार
शर्म आनी चाहिए,
फिर बीच में बोल रहे हैं।
करोड़ मोदी जी ने सत्तरवीं
शर्म आनी चाहिए।
क्यों बोल रहे हैं?
किस्त।
ये लोग गंदी
किसानों के लिए जारी कर
क्या
भाषा का उपयोग कर रहे हैं।
दी। हम मुद्दे
गंदी भाषा आपको लगी?
अगर
आपका ऑडियो जा रहा है।
समझते, आप के तरह नहीं है।
सत्य जी, आपका ऑडियो नहीं जा रहा अभी।
राहुल गांधी जी बोले होते हैं तो आज स्मृति ईरानी सड़क पर दौड़ रही होती, संसद में दौड़ रही होती है, लेकिन यहाँ पर खड़े होकर ये ऐसी भाषा का उपयोग करते हैं।
क्या भाषा आपको गंदी लगी?
आप बोलिए ना नौजवानों पे, अग्निवीर पर बोलिए आप।
अग्निवीर
ठीक है, अब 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 अब,
ओबीसी
पे बोल दिया, समीक्षा
अब एक सेकंड एक सेकंड।
एससी का मुद्दा हटाया
अब अमीर
होगी, बोल दिया।
गया।
जमाई, अब अमीर जमाई, then रोहन गुप्ता।
और किसानों पर
मैं jdu से निवेदन करूंगा, उतना ही चिल्लाइए, सुबह यहां, शाम में उस पार्टी में, सुबह इस पार्टी में, शाम में उस पार्टी में, थोड़ा आराम से रहिए।
अठारह रणनीति है की।
कल हो सकता है कोई बड़ा डिसीजन लेना पड़ जाए आपको, तो आवाज कम रखिए।
हाँ अभी शाम को देना
आपको क्या लगता है बड़ा
हम जहां रहते हैं
शाम
डिसीजन ले सकते हैं क्या?
डिसीजन बड़ा रहता है।
एक सेकंड, ऑल ऑडियोज डाउन। मैं जिसके पास माइक लेके जाऊं उसी का ऑडियो खोलिए।
मैंने आपको, मैंने आपको पहले बोल दिया कि नीतीश जी का जो सेकुलर और फैशिस्ट क्रेडेंशियल है, he is a top person, he is anti fascist man, he will not support any NDA fascist tendency. मैंने बोला कि
वह क्या फासिस्ट टेंडेंसी क्या है? जैसे
इस देश के इंस्टीट्यूशन को खत्म करना, हेमंत सोरेन को जेल भेजना, अरविंद केजरीवाल को जेल भेजना, जो रेड्डी रेड्डी बंदों से इलेक्टोरल बॉन्ड का जो पैसा गया, वही रेड्डी था ना जो केजरीवाल जी को पैसा दिया, वो जेल में चले गए और क्या हजार करोड़ भारतीय जनता पार्टी खाई, वो जेल में नहीं है।
एक सेकंड, एक, एक, एक बंदा बोले। पर, पर, पर सर एक, एक, एक इलेक्टोरल बॉन्ड इलेक्ट, ठीक है, रोहन गुप्ता, रोहन गुप्ता, रोहन गुप्ता, ठीक है, रोहन गुप्ता, अब रोहन गुप्ता की बारी है।
वाह वाह। एक बात यह है कि पहले सभी पार्टियों को सभी कॉर्पोरेट पैसा दिया करते थे, लेकिन जो इंडियन एक्सप्रेस का सबसे बड़ा रिपोर्ट आया करीब 50 फर्म्स का, कि उनके ऊपर एक डेट में पहले तो उनके ऊपर छापे पड़ते हैं और 10 दिन के बाद भारतीय जनता पार्टी के अकाउंट में 100 करोड़, 200 करोड़, 400 करोड़, 500 करोड़, 600 करोड़, 1000 करोड़ उनके अकाउंट में जाते हैं।
जी जी,
ये इंडियन एक्सप्रेस का रिपोर्ट है, भारत की संसद में पेश होनी चाहिए। हमारा ये कहना है कि उसी रेड्डी के मामले में केजरीवाल जी जेल में है, उसी मामले में रेड्डी फाइनेंसर जो भारतीय जनता पार्टी का जो पैसा डालता है, क्योंकि ममता जी के पास ईडी नहीं है, सीबीआई नहीं है india alliance के पास, राहुल जी के पास
तो फिर पैसे कैसे मिल रहे हैं? आप, आप कह रहे हैं कि ये लोग तो दबाव, bjp वाले दबाव डाल के पैसा दे रहे हैं, ईडी एक्सटॉर्शन कर रहे हैं, सीबीआई और ईडी के एक्सटॉर्शन कर रहे हैं, तो विपक्ष के पास एक्सटॉर्शन का कौन सा टूल है कि उनको पैसे मिल रहे हैं?
नहीं, एक्सटॉर्शन। मैंने आपको, मैंने आपको, मैंने, मैंने, मैंने आपको बोला कि एक्सटॉर्शन करके इन दबाव बना के पैसे लिए गए और बाद में प्रफुल्ल, वो कौन थे बंबई वाले मुख्यमंत्री जी, चक्की पेसिंग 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 किसके लिए बोले थे?
ओके, जवाब ले लेते हैं। जी जी,
और फिर क्या हुआ, प्रफुल्ल पटेल जी कह रहे थे अमित शाह जी जेल डालूंगा प्रफुल्ल को, प्रधानमंत्री बोले थे बंबई में। क्या हो गया प्रफुल्ल पटेल जी को?
ठीक है, जवाब, जवाब।
वजीर बना दिया,
अमीश भाई, मेरा एक ही,
ओके ओके,
वजीर बना दिया।
मेरा, मेरा एक ही कहना है, जो इलेक्ट्रल बॉन्ड पे चुनाव के पहले इतना बड़ा हल्ला हो रहा था, जैसे ही इलेक्शन इलेक्ट्रल बॉन्ड के जो, जो पूरा लाभार्थी का लिस्ट आया, एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस विपक्ष की तरफ से क्यों नहीं हुई?
वाह, भ्रष्ट चोर।
क्योंकि ये नहीं हो सकता है कि अगर इलेक्ट्रल बॉन्ड के पैसे अगर भाजपा को मिले तो वो जबरदस्ती लिए गए और विपक्ष को मिले तो वो प्यार से दी गए। ये दोहरा मापदंड नहीं चल सकता है। दूसरी चीज, आपने एक विपक्ष के लिए सवाल पूछा कि सीटें बढ़ी है, मेरा ये कहना है कि विपक्ष की जिम्मेदारी के मुद्दों को उठाए।
दो बड़े मुद्दे, महंगाई और बेरोजगारी पे हमेशा विपक्ष ने सत्ता को घेरा है। आज जहां जहां उनकी राज्य सरकार है, मुझे बताइए कर्नाटक में भी टैक्स बढ़ा दिया तो क्या महंगाई पे वार हुआ क्या? ये महंगाई के साथ आप चल रहे हैं, आपकी गारंटी के लिए आप, आप बोल रहे हैं कि महंगाई पे वार।
ठीक है कंचन, ओके कंचन, ओके कंचना है, कंचन, कंचना यादव, देखिए महंगाई का मुद्दा आप लोग उठाते हैं और बार बार करते हैं, भ्रष्टाचार की बात bjp करती है, लेकिन महंगाई के मुद्दे के ऊपर कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है जिसके साथ आपका अलायंस है, उसने पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए और जब सवाल पूछा गया तो वो कन्नी काट रहे हैं इस पूरे मामले से। तो पेट्रोल डीजल के दाम तो कर्नाटक की सरकार ने बढ़ाए, क्यों?
देखिए, यही कहते थे राजस्थान में आएंगे तो 400 का सिलेंडर देंगे, बड़े-बड़े होर्डिंग लगे थे, कहाँ गए? और आते ही सरकार में बोले हमने तो ऐसा कहा ही नहीं था। ये झूठे वादे आप लोग करो, लेकिन मैं कह रही हूँ कि अगर आप बाई रोड जाओ तो हर इतना टोल टैक्स इतना ज्यादा हो गया है, इतना ज्यादा हो गया है कि एक नॉर्मल चीज भी जब ट्रांसपोर्ट होती है रोड के जरिए तो उसका प्राइस टोल टैक्स की वजह से बढ़ा दिया गया है। और उसके मिनिस्टर जो है इनके हैं नितिन गडकरी जी जो भी हैं, लेकिन हम कह रहे हैं हमारा कोई, एक सेकंड, एक सेकंड, हमारा कोई मकसद नहीं है सरकार को अस्थिर करने का।
नहीं, नितिन गडकरी है मंत्री
हम चाहते हैं कि इस देश को एक स्थिर सरकार मिले जो सुचारू रूप से काम करे।
तो राहुल जी गलत बोले मतलब?
सुचारू जी सुनो, नहीं, नहीं, आप सुचारू रूप से काम करने का मतलब यह है कि अगर रेल का एक्सीडेंट हुआ है तो रेल मंत्री आए और उस पर बताए प्रॉपर कैसे हुआ। बस ये रील बनाने नहीं आए, रेल मंत्री रेल मंत्री है, रील मंत्री नहीं है। और अगर किसानों पर कुछ हो रहा है तो उस पर इधर उधर बकैती ना करे, बल, बल्कि आए और साथ में काम करे।
ओके
तो ये अपनी जवाबदेही तय करे। पेपर लीक हो रहा है तो शिक्षा मंत्री अभी करे एरर है, शिक्षा मंत्री करे एरर है, और बिहार में कह रहे हैं कि लीक हो गया।
ठीक है, ठीक, ठीक है, ठीक,
समझ ही नहीं आ रहा कि इनका कॉन्ट्रडिक्शन है कहाँ, इनका कॉन्ट्रडिक्शन है कहाँ।
ओके एरर है जी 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 मैं आपको बता रहा हूं, पहले सत्यप्रकाश मिश्रा आपका जवाब। वो कह रहे हैं कि हर चीज प्लानिंग के साथ होनी चाहिए और हर चीज पे जवाबदेही फिक्स होनी चाहिए।
आप एक बात बताइए amish devgan जी, पिछले 10 सालों में कौन सी ऐसी बात हुई जो प्लानिंग के साथ नहीं हुई इस देश में? अगर कोई भी योजना सरकार की आई, चाहे वो किसानों को पैसा सीधा देने का था, क्या ये प्लान नहीं था? और इस बार सरकार बनते ही 20,000 करोड़ उसके लिए जारी नहीं किया गया। गलतियां जहां हुई वहां भी इस बात की देखा-देखी की गई और उसकी जांच की गई और संबंधित अधिकारी को उस संबंध में निर्देश दिए गए।
मैं बड़ा बड़ा सवाल आपसे पूछ रहा हूं, क्या क्या बड़ा सवाल यह है कि इस सरकार में क्या बड़े और कड़े फैसले हो पाएंगे भ्रष्टाचार पर?
मैं बड़े सवाल पे आ रहा हूं।
जिस तरह मोदी सरकार पहले कार्रवाई कर रही थी मोदी 2.0 में, क्या 3.0 पे कर पाएगी?
नीतीश कुमार जी का एक बहुत बड़ा बयान हमेशा रहता है, भ्रष्टाचार पे जीरो टॉलरेंस, ना हम किसी को बचाते हैं ना हम किसी को फंसाते हैं। अगर राष्ट्रहित में कोई भी फैसला होगा, एनडीए वो फैसला लेगी, वो भ्रष्टाचार से रिलेटेड हो, सीमा सुरक्षा से रिलेटेड हो, चाहे युवाओं के भविष्य से रिलेटेड हो, हर बिल्कुल आ, बिल्कुल।
चाहे हेमंत सोरेन हो चाहे अरविंद केजरीवाल हो, पक्का?
मैं, मैं एक दोहरा दूं, जब पहली बार केजरीवाल पर यह शराब घोटाले का आरोप लगा और लोग जेल गए, हमारी पार्टी का ऑफिशियल ट्वीट है और ट्विटर पे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का बयान है, अदालत इस मामले में फैसला करेगी, जांच, जांच कमी, जो भी जांच अधिकारी हैं वो जांच कर रहे हैं, हम कभी जांच को नहीं रोकते और अदालत के काम में हस्तक्षेप नहीं करते।
जी जी ओके ओके ठीक है, ठीक है। अब राजेश गुप्ता, राजे, राजेश गुप्ता, राजेश गुप्ता, राजेश गुप्ता, पॉइंट यह है कि आप लोग ब्लेम गेम में यकीन करते हो, यानी आप हिट एंड रन में बिलीव करते हो। पानी की समस्या हो तो केंद्र जिम्मेदार है, बिजली की कोई समस्या हो तो केंद्र जिम्मेदार है, भ्रष्टाचार पे कार्रवाई हो जाए तो वो ईडी और सीबीआई का मिसयूज है। क्या आपको लगता नहीं है कि अपने पॉलिटिकल डिबैकल के लिए जो पंजाब में हुआ, जो दिल्ली में हुआ, उसके लिए आप जिम्मेदार है, आपकी पार्टी जिम्मेदार है?
अमीश भाई, जब bjp जीतती है तो आप उनको श्रेय देते हो, तो आप इस बात को समझो कि दिल्ली की जनता ने तीन बार केजरीवाल जी को जिताया, पंजाब में 92 सीट थी।
मैं लोकसभा चुनावों की बात कर रहा हूं
मैं एक मिनट, चुनाव तो चुनाव ही है ना, और उसके बाद में दिल्ली के एमसीडी में भी अगर bjp को हराए तो कोई रीजन होगा उसका।
जी।
अभी जैसे रेल की बात हो रही थी, आज इस देश के अंदर 95% लोग ऐसे जिन्होंने हवाई जहाज को सिर्फ ऊपर से ही देखा है। उसके बाद में अगर आज रेल की टिकट कराने की कोशिश करो ना यहाँ से बनारस की, आपको मिलेगी नहीं। पहले आपको कहा तत्काल में जाओ, तत्काल में प्रीमियम तत्काल में जाओ, उसमें देखोगे तो टिकट ऑलमोस्ट फेयर के बराबर हो जाएगी, एयर फेयर के बराबर में। उसके बाद में आपको गाड़ी लेने के लिए मजबूर करा जाएगा, उसमें फिफ्टी परसेंट टैक्स और इतना टैक्स ले लिया जाएगा जो उन्होंने ऑक्ट्रॉय के नाम पे कहा आपसे, इतना टोल टैक्स लगा दिया जाएगा कि आप बर्बाद हो जाओगे। इन पे कोई बात नहीं करेगा, हमेशा मजाक होंगे, हमेशा चुटकुले होंगे। उन्होंने कहा दस साल में बहुत अच्छा चल रहा था, फिर ये अठारह महीने की एवरेज है इनकी नीतीश कुमार जी की, इधर से उधर, उधर से उधर टपक जाते हैं। अठारह महीने पूरे होने वाले, ध्यान रखना, किसी भी टाइम इधर से उधर हो जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं। और दूसरी बात आइए, उन्होंने कहा राहुल गांधी जी ने क्या बोला, राहुल गांधी जी ने बोला या किसी ने भी अगर कोई बात ऐसी संसद में गलत करी नहीं होनी चाहिए, देश के बच्चे देख रहे हैं, देश का भविष्य कल ये भी आ जाएंगे।
पर हुई तो थी
एक मिनट, एक मिनट रुकिए, हुई थी वही तो मैं कह रहा हूं, नीतीश कुमार जी ने क्या क्या बोला विधानसभा में, इनकी पार्टी के प्रवक्ता मेरे साथ खड़े होकर बोल रहे थे, उनका दिमाग खराब हो गया है, सठिया गए हैं, भूल गए हैं, ऐसी ऐसी बातें कि इन बच्चों के सामने कर नहीं पाओगे, भूल गए क्या आप? ये लोग बार बार पलटते हैं, इनकी बातों को ज्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए।
जी जी ओके ओके ओके, वो कह रहे हैं क्योंकि टारगेट किया गया है jdu को, पलटू राम है आप लोग।
देखिए, ये कांग्रेस को गाली देते थे, सोनिया गांधी को गिरफ्तार करो, जेल में डालो, सारा पता चल जाएगा घोटाला का, उनके गोद में जाके कांग्रेस में बैठ गए। हम सिद्धांतों पर समय के हिसाब से परिस्थिति, राजनीतिक स्थिति में हमने जरूर अपने साथी बदले, लेकिन हमने अपनी नीतियां नहीं बदली। भ्रष्टाचार पे कार्रवाई जारी रहा, सुशासन गर्व गर्व से 18 साल से बिहार में चला रहे और देश में गौरव है, बिहार का विकास दर देश में सबसे ज्यादा है, लगातार है। गूगल करके आप देख लीजिएगा इस बात को।
लेकिन 18 महीने की बात भी बोले, लेकिन 18
अभी रुकिए, नहीं वो ठीक है, हमने साथी चुने थे, हम इसको मानते उस समय की राजनीतिक परिस्थितियां थी, और अभी हम एनडीए के साथ चुनाव लड़े तो देश में सबसे अच्छा नहीं, देश में सबसे अच्छा प्रदर्शन एनडीए का कहां रहा?
ठीक है, ठीक है,
बिहार में रहा। तो हम उनके साथ हैं, खड़े रहेंगे।
ठीक है, लेकिन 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 देखिए देखिए इन्होंने इन्होंने जो इन्होंने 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 जो पलटी मारी, जो आप बार बार आरोप लगा रहे हैं, इन्होंने जो पलटी मारी उसको देश की जनता ने, खासतौर पर बिहार की जनता ने, क्योंकि वो उनका राज्य है, उसको स्वीकार कर लिया।
मैं एक बात कहूंगा, एक बात जरूर कहूंगा,
इनको इनको और bjp यानी रोहन गुप्ता की पार्टी को और सत्यप्रकाश जी की पार्टी को झोली भर के सीटें दी। आपने भी एक पलटी मारी, आपने कांग्रेस के साथ अलायंस करा, लेकिन दिल्ली की जनता ने उसको बुरी तरह से अस्वीकार किया। पंजाब में भी आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। आपने तब भी पहले भी इसका जवाब नहीं दिया, अब भी इसका जवाब अगर दे दे तो बेहतर है, क्योंकि देश की जनता सुनना चाहती है।
देखिए
जो पोल डिबैकल आम आदमी पार्टी को हुआ है उसके लिए क्या कहना चाहते हैं आप लोग?
देखिए देश की जनता ने जो करा हमसे स्वीकार करते हैं, हम इनकी तरह ट्विटर पे मजाक नहीं करते कि अयोध्या मत जाओ, अयोध्या ने दुश्मनी निकाल ली, अयोध्यावासी पहले बुरे थे, हम ऐसे नहीं करते, हम स्वीकार करते हैं जो हमारे साथ हुआ।
bjp ने बोला अयोध्या में जाओ, किसने?
अरे ट्विटर उठा के देख लो, ट्विटर उठा के देखो, ट्विटर के इनके फॉलोअर्स को देख लो, जिनको मोदी जी भी फॉलो करें उनको उठा के देख लो, वो हमारे लोग तो है नहीं जो लिख रहे हैं।
आप इस बात को समझिए कि ये लोग जो इनको नहीं चुनते हैं ना, वो हिंदू विरोधी हो जाते हैं, वो देश विरोधी हो जाते हैं, वो अयोध्या विरोधी हो जाते हैं। ये इसी किस्म की राजनीति करते हैं, हमेशा लोगों को बांटने की राजनीति करते हैं। इन्होंने कहा कि बिहार में अठारह साल से इतना कुछ शासन हुआ, इतना दुख हुआ, इस बात को सुन के मैं बता नहीं सकता। मेरे साथ बस्तियों में चलना, दिल्ली में, बॉम्बे में, सूरत में, पंजाब में चलना, खेतों में जो काम करते हैं ना बेचारे सारे पूर्वांचल के लोग हैं, इनकी वजह से वो लोग बाहर जाके अपने बच्चों को छोड़ के नौकरी करते हैं, दिहाड़ी में काम करते हैं इनकी वजह से। और ये लोग कहते हैं गर्व है ना, शर्म आनी चाहिए, शेम।
ओके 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 ओके, रोहन गुप्ता की बारी है, रोहन गुप्ता की बारी है, लेकिन मैं रोहन गुप्ता की बारी है, वो कहते हैं कि अयोध्या आप हार जाओ तो हिंदू खराब हो जाता है, देश अगर हार जाओ तो देश खराब हो जाता है, मतलब देश विरोधी लोग हो जाते हैं।
देखिए, ये इनकी सोच है, पर आपको एक चीज समझना पड़ेगा अमीश भाई, देश की जनता स्मार्ट है। जनादेश की जब हम बात कर रहे हैं, ये लोग ये कहते हैं, पंजाब में कहते हैं कि हम आपके हैं कौन, और दिल्ली में कहते हैं कि हम साथ साथ हैं, तो जनता नहीं कहती हम आपके हैं कौन। ये इनको समझना पड़ेगा कि जनता इतना ज्यादा विरोधाभास सहन नहीं करती। अब ये बोल रहे थे jdu के लिए खराब बोल रहे थे, यही jdu ने दावा किया है कि उनको प्रधानमंत्री पद की ऑफर दी गई। अंगूर खट्टे हैं, आप स्वीकार कीजिए ना कि आपकी हार हुई है। आप सशक्त विपक्ष की तरह काम कीजिए, सकारात्मक बात कीजिए, अपने मुद्दों को लेकर चलिए, महंगाई की बात कीजिए, बेरोजगारी की बात कीजिए, उसका सोल्यूशन दिखाइए। सिर्फ उंगली उठाने से कभी भी देश की जनता आप पर भरोसा नहीं करेगी, इसको समझना पड़ेगा।
ओके, मुझे मुझे कुछ सवाल लेने हैं, कुछ सवाल, हाथ खड़ा करे, जो जो हाथ खड़ा करेगा उससे सवाल लूंगा मैं।
मैं भाजपा के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूँ, छात्रों के साथ इस देश में रोज, रोजाना हो रहा है, रोजाना पेपर लीक हो रहे हैं।
रोहन गुप्ता जवाब। रो, रोहन गुप्ता, छात्रों का एक बड़ा मुद्दा है, राहुल जी ने भी इस बात को उठाया,
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल कि ये बहुत संवेदनशील मुद्दा है और जिस प्रकार से सरकार को जो कार्रवाई करनी चाहिए पूरा, और सरकार ने क्लियरली कहा कि किसी को बख्शा नहीं जाएगा। और अमीश भाई, मैं ये चीज राजनीति से ऊपर उठ के ये कहना चाहूंगा, मैं भी युवा हूं, कि ये जो मुद्दा है, ये देश की जो, जो पूरा ढांचा है उसके अंदर कहीं ना कहीं बहुत बड़ी कमी है। हम राजस्थान में जब कांग्रेस की सरकार की तब भी बीस पेपर लीक हुए थे। तो जब आपकी इच्छा शक्ति होगी कि नहीं हमको मिलकर इसके खिलाफ लड़ना है और इसके ऊपर राजनीति नहीं होगी, तो मुझे लगता है तभी देश का
लेकिन राजनीति, देखिए अफसोस के साथ मैं बात बोल रहा हूं, लेकिन राजनीति सारी पॉलिटिकल पार्टियां कर रही है, bjp भी कर रही है, jdu भी कर रही है, कांग्रेस भी कर रही है और बाकी दल भी कर रहे हैं।
बिल्कुल
अब मैं एक rjd के जो नेता हैं तेजस्वी यादव जी, उनके पीएस पे आरोप लगा रहे हैं विजय सिन्हा। कल मेरे साथ वो एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में भी थे, उन्होंने बोला देखिए ये तो सब उनके भाई, लेकिन उस विभाग के मंत्री तो सिन्हा साहब ही हैं, तो क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि सारी जिम्मेदारी तेजस्वी यादव की है?
नहीं बिल्कुल जिम्मेदारी
अगर तेजस्वी यादव का पीए कमरा बुक करा रहा है और सारी साठगांठ हो रही है तो फिर ये सरकार क्यों है?
जिम्मेदारी पूरी सिस्टम की है। मैं अभी वापस बोल रहा हूं, वो कांग्रेस की सरकार हो, bjp की सरकार है, सबकी जिम्मेदारी है, सबको मिलकर जिम्मेदारी निभानी होगी, छीटाकशी से काम नहीं होगा।
Good point, thank you so much. आपने बहुत अच्छी बात बोली, पूरे सिस्टम की जिम्मेदारी है। और मैं इससे कंचना यादव आपके पास भी आना चाहता हूं। तेजस्वी यादव का अगर पीएस पे इतना बड़ा ब्लेम लगा है, देखिए आरोप है, उनकी जांच होगी, लेकिन आपको लगता नहीं है कि अगर कॉल प्रूफ दिखाए जा रहे हैं, कई चीजें सामने आ रही हैं और नीट का इतना मतलब पेपर लीक का इतना बड़ा मामला है, तो कहीं ना कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि इसमें आपको भी अपना स्पष्टीकरण देना चाहिए?
नहीं, आप चलाए नहीं होंगे, लेकिन तेजस्वी जी इस पर आकर बोल चुके हैं।
बोला तेजस्वी जी ने।
उन्होंने बोला कि अगर है हम, अगर आपको लगता है इन्वॉल्व है तो गिरफ्तार करिए, आप क्यों नहीं कर रहे? आप फालतू फालतू में सुनिए, फालतू में आकर एक व्हाट्सएप कॉल और एक ट्विटर फाउंड वो फॉरवर्ड करके कुछ लाकर दिखा देंगे आप और आरोप लगा देंगे, ये तो महज राजनीति हुई ना, राजनीति हुई है।
क्या तेजस्वी जी ने उनको अपने साथ से हटा दिया? नहीं नहीं, उन्होंने एक और लाइन बोली थी, मैंने पूरा सुना। तेजस्वी यादव ने बोला कि इनको, इनको फंसाया जा रहा है। मेरा प्रश्न यह है कि मैं ये मैं ये मैं मैं किसी सरकार को क्लीन चिट देने का अधिकार नहीं रखता, मैं क्लीन चिट उन किसी को नहीं दे रहा, लेकिन ये छात्रों के भविष्य का मामला है, ये इन छात्रों की बात है, ये करोड़ों छात्रों की बात है जो मेरे जिगर के टुकड़े हैं, और मैं उन छात्रों के लिए हमेशा आवाज उठाता रहा हूं मेरे 24 साल के करियर में, और आज भी उठाता रहूंगा।
नहीं फंसा नहीं पाएंगे, मैं आपको बताती हूँ, मैं एक दस सेकंड जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं दस सेकंड बोल लूं, दस, मैं हम मैं बोलूं एक सेकंड।
चाहे कल मुझे देश के देश के एचआरडी मिनिस्टर से सवाल पूछना हो या देश के गृह मंत्री या प्रधानमंत्री से सवाल पूछा हो, मैंने गुरेज नहीं करा बिना।
अमीर जी, अमीर जी, अमीर जी,
और लेकिन लेकिन जी जी लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि उनको तो पहले पहले पीएस को तो बेदखल करा जाए थोड़े समय के लिए?
आपने लाइन बदला ली, लेकिन मुझे भी जवाब देने दीजिए। मेरा जवाब यह है, एक सेकंड, एक सेकंड आप सुन लीजिए।
जी जी
आप बेदखल पीएस को करने की बात करें, या दिल्ली में धर्मेंद्र प्रधान जी कहते हैं जी कोई स्कैम ही नहीं हुआ, कोई लीक ही नहीं हुआ, एरर हुआ है, शेम ऑन यू, एरर हुआ है। और यहाँ दो उनके नेता पर्ची लेकर चिल्ला रहे हैं कि पेपर लीक उन्होंने करवा रहे, इतना कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है?
ओके, तो टक्कर में रुकेंगे एक अंतराल के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद मेरे युवा मित्र पूछेंगे कुछ सवाल।
बताते हैं सर इस देश में जयराम रमेश बोलते थे कि बिहारी जो है शौचालय साफ करते हैं।
गलत, गलत, गलत बोल रहे हैं।
उसके बाद ये लोग बयान करते हैं कि जितने भी सैम पित्रोदा है कि गोरे वाले चाइनीज लगते हैं, ये वेस्ट इंडीज लगते हैं, ये लोग धर्म में बांटते हैं, जात में बांटते हैं, उससे ज़्यादा नहीं हुआ तो चेहरा में भी आप डिस्क्राइब करने लगे चेहरा वाले कौन है।
Okay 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 बैठिए बैठिए, अब आपने सवाल पूछ लिया, अमित जमाई जवाब। अयोध्या की बात आप कर रहे थे, बोलिए।
देखो, ये जो धर्म के ठेकेदार है ना उत्तर प्रदेश वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी, हम ठेकेदार नहीं है, हम नहीं नहीं हम समाज के लिए काम करते हैं, धर्म धर्म जाति को हम इन्वॉल्व नहीं करना चाहते।
आप लोग धर्म के ठेकेदार नहीं है, वोट जिहाद की बात तो आपने करी थी, वोट जिहाद करवाकर
मेरा सिर्फ ये कहना है कि ये जो धर्म का एपिसेंटर जो आपने बनाने का, जो भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक इवेंट हुआ था अयोध्या से पूरे देश को बांटने का, और अयोध्या की जनता ने, हिंदू मुसलमानों ने,
अयोध्या से पूरे देश को बांटने का।
भारतीय जनता पार्टी ने एपिसेंटर बनाया कि वहां से इस देश को पॉलिटिकली बांटा जाए। अयोध्या की जनता ने उसको नकार दिया, पूरे हिंदुत्व के प्रोजेक्ट को नकार दिया। मैं ये कह रहा हूं।
उन्होंने कहा, बहुत आपत्तिजनक शब्द यूज किया, अयोध्या प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट की कौन सी बात है? ये तो आस्था का विषय है। और डिवाइड कौन कर रहा है? जो तुष्टिकरण करता है वो डिवाइड करता है। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में अगर पंद्रह बार माइनॉरिटी वर्ड लिखा है तो तुष्टिकरण कौन कर रहा है? आप डिवाइड कर रहे हो।
राजेश राजेश गुप्ता, क्या आपको लगता है जो आपके सहयोगी, क्योंकि india alliance के पार्टनर ने बोला, आप उस बात से एग्री करते हैं, अयोध्या नाम का प्रोजेक्ट bjp ने चलाया और देश को डिवाइड करने की कोशिश करी, do you agree to it?
देखिए देखिए अमीश भाई, क्या होता है कभी कभी जैसे आपने एक लाइन पकड़ी, जैसे उस बच्चे ने लाइनें चुना दी चार, देखिए एक इंडिविजुअल क्या कहता है और क्या कहना चाहता है उसमें अंतर हो सकता है। जैसे शक्ति के ऊपर बड़ी बहस हुई थी कि राहुल गांधी जी ने कह दिया हम शक्ति के खिलाफ हैं, और एक institution as a party BJP क्या चलाती है वो ट्विटर और फेसबुक खोल के देख लो। जो अभी रोहन भाई ने कहा मुझे बहुत अच्छा लगा, रोहन भाई ने कहा कि सबको साथ लेके चलना चाहिए, हम यही तो कह रहे हैं। माइनॉरिटी सर सिर्फ मुस्लिम्स नहीं होते, जैन भी माइनॉरिटी में आते हैं, बुद्धिस्ट भी माइनॉरिटी में आते हैं, क्रिश्चियन भी आते हैं, बहुत लोग आते हैं।
लेकिन बात जैनों और बुद्धों की तो कोई करता ही नहीं है, ये ना क्रिश्चियंस की भी नहीं करता।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। सुनिए मेरे भाई, मे, भाई अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, ऐसा नहीं है।
माइनॉरिटी के नाम पर इस देश की, इस देश में सिर्फ एक ही कौम दिखाई देती है। समस्या यह है, सिखों की कोई बात नहीं करता। ये फैक्ट है सर, फैक्ट है, ये फैक्ट बता रहा हूं मैं आपको सर।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मैं आपको फिर कह रहा हूं, आप क्या
सर शाहबानो के लिए राजीव गांधी की सरकार ने फैसला पलटा था, शाहबानो के लिए।
सर
अगर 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 जूलियट होती तो बदला नहीं जाता, ये मैं साफ कह रहा हूं।
सुनिए, उसी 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 राजीव गांधी ने रामलला के ताले खोले थे, उसकी पर बात करते हो आप? आप नहीं कर रहे। ताले किसने खोले? खोले थे ना आप उसी चलो
और उसी और उसी राजीव गांधी की पार्टी ने संसद के परिसर में पीवी नरसिम्हा राव ने यह कहा था कि हम बाबरी मस्जिद को तामीर करेंगे देश के सदन के अंदर खड़े होकर। यह भी सत्य है सर।
देखिए, मेरी बात सुनिए, अगर आप, मैं आपको बार बार कह रहा हूं, मेरा ये कहना है कि एक मैंडेट आया है, सरकार के पास में आया है।
जी
सरकार को मैंडेट देने का मतलब ये कतई नहीं होता कि जो मर्जी करते चले जाओ, इसलिए तो विपक्ष है।
नहीं, बिल्कुल जायज बात है।
सरकार का सबसे पहला काम है, बहुत अच्छी बात उन्होंने, एक मिनट सर, एक बार मिश्रा जी ने कहा, मिश्रा जी ने कहा कि सारी की सारी पार्टी से बात करनी चाहिए, सब सारी पार्टी से सबसे पहले तो अपोजिशन है ना, अपोजिशन से बात करें, कैसे लेके आना है, हाँ सबसे मिलना चाहिए, सबसे मिलना चाहिए, बात करनी है, देश के आगे नई सरकार बनी है, नया आयाम लाना चाहिए।
तो क्या सदन में क्या होगा इस बारी? सदन सदन का सत्र आ रहा है, क्या होगा? तो खड़गे साहब से मिले पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर। जी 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 आखिरी आखिरी दस सेकंड, आखिरी दस सेकंड, कोई अपनी राय रखना चाहता है तो रख दे। ओके ओके, आप पीछे से कुछ कहना चाहते हैं, आप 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 कुछ कहना चाहते हैं, आप सवाल नहीं, अपनी बात को रख दीजिए, बोलिए क्या कहना चाहती है। खड़े होके खड़े होके बोलिए।
मैं बोलना चाहूँगा।
नहीं नहीं बोलिए, पहले मैडम को बोलने दीजिए, फिर आप बोलिए। हाँ बोलिए बोलिए।
सवाल है हमारा। हाँ, हमारा सवाल ये है कि न्यूज़ आया था कि यूजीसी एनईटी का एग्जामिनेशन कैंसिल हो गया अकॉर्डिंग टू एजुकेशन मिनिस्टर। अब ये बताइए कि हम जो दो दो साल से तैयारी कर रहे हैं उस चीज़ का, अब क्या करेंगे, किस चीज़ का तैयारी करेंगे, किसी नई चीज़ में कैसे भिड़ेंगे?
ये अच्छा, ये बहुत बड़ा सवाल है। ओके ओके
सर मेरा निष्कर्ष यही है कि सर आप लोग बोलते चालीस एक सौ चालीस करोड़ की जनता की आप बात करते हो, मणिपुर पे आज तक कुछ नहीं, लद्दाख में फुनसुक वांगडू इतने दिन बैठे रहे उसके ऊपर धरना के ऊपर अनशन छोड़ के इक्कीस दिन तक, कहाँ थे सर?
पकौड़े तो लो।
ओके, जवाब जवाब रोहन गुप्ता जवाब, रोहन गुप्ता जवाब।
बिल्कुल जवाब देना चाहूंगा। मणिपुर पे पूरा सदन बुलाया गया, बिल्कुल।
आप ऑडियंस पे सवाल उठा रहे थे, ये ये आप खुद देखिए,
मैंने पर्टिकुलर सेगमेंट पे
देखिए
आपने आपने
उठाया,
बिल्कुल
उठाया था सवाल, इसलिए मैं
मैंने पर्टिकुलर
मेरी जवाब दे दूं,
बोल रहा हूं। ना
सेगमेंट पे उठाया।
उन्होंने कहा, देखिए
ना, ये उठाया आपने इसलिए इसलिए ओके ओके, बोल बिल्कुल अच्छे
बोल अमीश भाई, बोलने के तरीके में अंतर देखो,
देखिए
से।
बोलने के तरीके में अंतर देखो, ऐसे प्यार से मुझसे पूछ लो ना, आपको जो पूछना है, हूटिंग
नहीं तो कोई अब आप तरीका किसी का डिफाइन नहीं कर सकते। रोहन गुप्ता बोलिए।
आप मणिपुर की बात कर रहे हैं, मणिपुर पे पूरा
थोड़ी करेंगे,
इसलिए हमें पता है, हम हर चीज प्रमाणित करते हैं,
सदन बुलाया गया, विपक्ष को मणिपुर पे पूरे सदन को बुलाया गया, विपक्ष को मौका दिया और विपक्ष ने वॉकआउट करके मणिपुर का अपमान किया।
हूटिंग नहीं करी बच्चे ने, पूछा है, पूछा मुझसे पूछ ले।
देखिए संसद है, सब चीज पे चर्चा होनी चाहिए।
लेकिन मणिपुर में शांति अभी भी नहीं है।
वापस बिल्कुल देखिए, और अमित शाह जी दो दिन पहले सबको मिलके, सबकी जिम्मेदारी है, मिलके शांति बहाल करें।
जी जी ठीक है, बहुत
मेरा
पीएम जी
बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस कार्यक्रम में आने के लिए।
एक ही काम कहना है।
फिलहाल आज के आज के एडिशन में इतना ही। आप सबको मेरी राम राम और नमस्कार, धन्यवाद। लेकिन इस देश की जनता ने एक, एक मैंडेट दिया है, एक बहुत बड़ा मैंडेट दिया है narendra modi को तीसरी टर्म के लिए, और संदेश भी दिया है सरकार को, यानी जनादेश भी है और वो संदेश के साथ है। फिलहाल इस कार्यक्रम में इतना ही। आपको मेरी नमस्कार, गुड नाइट।